देखिए गर्म आगरम जुदरी की पूरी तैयार है एका हम पर सब आलू टिमाटर की सबजी के सब्सक्राइब आज हम बनाओ जुदरी की चुछेला यह खाने में बहुताएं मीठ हावत हैं मीठ मींस आप समझ यह होंगे टेस्टी और जुदरी मतलब जौर जौर की नमकीन पूरी यह खाने में बहुत ही टेस्टी है और साथ में यह हमार बंगेल खंडी में बहुत प्रसिद्ध है तो एका लिए हम लिए हैं देड़ सो ग्राम जुदरी का आटा जौर का आटा एका हम कुछू स्पाइसेज उडालब तो एके लिए हम थोड़ का आध एक चाय के चिमिज भरकर हम डालब या सफेद वाला तिली है आपना चाहे काली तिल डाल सकत है यह से सोंद सोंद और आवा थे थोड़ का जीरा डाल दे एक चवथाई से भी काम चिममच एमा और थोड़ का बिलकूल अजवाइन डालब अजवाइन काहे से वन फोर्थ चि हो थी चाहे अपना अब हम डालब विलकूल आधा इंच के लगभग या अधरक है एका हम ग्रेट कर लिए नहीं चाहे तो अपना पेश्टो डाल सकी थे एका और थोड़ का चाच है टुकड़ा डालब हरी मेच हरी मेच अपना स्वादर के अनुसार कम या ज्यादाव कर सक अपना के लिए तेल एल कुछू नहीं डारेका है इक अच्छे से हम चला ले मिला ले हाते भर हां से मिला के अब हम एका लिए माड़े के लिए लिए है कून-कून पानी थोड़का हलका गरम वाटर हम पचे लेब एका और थोड़ थोड़ डालत जाब या बहुत ध्यान से माड़े का होथ है एका गूथे का होथ है तो थोड़ थोड़ हम एमा पानी चीट अब जाब और एका एक सौफ्ट डो तयार कर अब हम देखी बहुत हाड़ है तो एका थोड़ का पानी आओ जा रहा बिल्कुल छीट मारत और एका हाथेली के बल ऐसेन-ऐसेन करते हाथेली के बल एका दूई मिनिट तक एका चिकना कर अब ताकि यह आटा बिल्कुल चिकना हो जाए और पूरियो जब बनाओ तब फाटी ना क कौन कौन से फ्रेंड्स चाओल के चाथीस गड़ों में चौवसेला बना थे लेकिन हमरे बघेल खंडी बुनधेल खंडी साइट चौवसेला जुंदरी कहे बना थे अब बहुत टेस्टी लागा थे का खाय में आप अब मोटा वनाज है तो फावदेव कर अधे हेल्थि के दूइ मिनिट तक हम एका चिकनाडो देखिए बहुत साफ्ट रडो हमार यह रेडी हुई गया है देखिए चिकन भी हुई गया है अब एका हम धाक के 10 मिनिट खिते रख दे तकि यह हमार आटा सेठ हो जाए देखिए हम पौण गिलास के लगभग पानी कुन-कुन लिये रह तो आधा गिलास से भी कम हमार पानी लागा है देखिए हमार आटा रेष्ट करत करत दस मिनिट हुई गा है 10 मिनिट से उपर हो गया है हम हम गयस में कढाई चड़ाए दीने हुआ हम कुकिंग आयल डाय दीने और गयस कफलें तेज कर दीन ताकि हमार तेल अच्छे से गरम ह जाए तक तर्श हम देखी एकर चिकना हम पहले न कर दी रहें अब एकर मन चाहे एकर गोला बनाऊ लोई देखिए हम इती इती लोई न बनाए ने नीबू के बराबर बड़े नीबू के बराबर आप चाहे एका छोट बड़े तक कौनों तरह से भी कर सकी थे को आए जो है देखेस के आःए आज बहुत से बितनर कहा थैं कि हमसे पोवत नहीं बना तो वह आज हम बताऊ कि एमा किति आसानी से चाहे तो अपना चकला बेलन से wellness सकी Hetka टीव लगा के मगर हम बताओ बात के किती आसानी से या बहुत बन जाते हैं देखिए यह हम लोई लेहन इत्ती बड़ी और एक जो है चप्टी का लेहन है और जो पानी रहा कुन-कुन वाला वह थोड का हाथ में ऐसे चीकन का लगाए देखिए अधिया में दबा दबा के किनारे कि हमका दबावे का हो थे अवे से दबा दबा के जैसे अवे अपना के सुरुवात हो बीगनर सोन तो बहुत बड़ी लोई न ले छोड़ छोड़ बन जाए स्वाथ तो वह मेराई हतेली के बल देखिए या मेर एक धीर-धीर दबावे का हो थे यह थोड़ जहां होई वहां कर दबा दे तो यह कोनों बिल्कुल चिकना हुई जये अब बहुत ऐका पाता नहीं करेख हो कर थिकनस देखी यह मेर इत्ताम मोठाम का चाही देखी बहुत पानी नहीं लगा है कि एक बार एक या मेर एक बार या बार अब फिर कॉनों दिक्कत है तो थोड़ थार पानी और लगा ली देखी देखी कढ़ाई बिल्कुल गरम हुई गए धुमा छोड़े लगा अब एका धीरे से एका हम डाल दे और धीमी आच में थोड निचे के पक जही तब आथ खका पल्टा सबस्कोंतों देखी एक साइड या वह हुई गयी है फूलाव पूरा पूल ही गई है कुपा को अब एका हम यह मेर पल्टा सबस्कोंतों देखी एक साइड गुलड़न गोल्ड़न बिल्कुल बनके रेडी थे जब दूसर और और कि गोल्डन हुई जाई तब एका निकाराब देखी दूसर और भी यह पक गई है अब एका हम धीरे से ऐसे खड़ा कर देब ताकि एक्स्ट्रा ओयल निकल जाब और एका एमा दूसर वाली डाल देब और एका हम निकार देब टीशू पेपर में एक यह में सेखल अब दूसर तो जब इसी मेर एक साइड पक जाई तब फिर पल्टब से डाल दे यही तरह सब्री सेकब फ्रेंट्स देखिए गर्म अगरम जुदरी की पूरी तयार है एका हम परसब आलू टीमाटर की सबजी के साथ और साथ में परसब हम मौसमी अचार जयमा दिन्ठाल गाजर समय नहीं है गाजर के अचार आदी के साथ बहुते नीक लागा थिया का अब फ्रेंट्स आपका हमरे रेस्पी समझ में आई है तो लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी नहीं भूलेंगे कमेंट बॉक्स पर अपना का हमका उत्तर का इंतजा रहा है आलू टिमाटर की सबजी की और या अचार के लिंक हम डिस्क्रिप्शन बाउस पर दिये हैं